झारखंड के देवघर में त्रिकुट पर्वत पर रविवार शाम हुए रोप-वे हादसे में चार लोगों की मौत हो गई और 12 से ज्यादा लोग घायल हैं। रोप-वे पर कई ट्रॉलियां आपस में टकरा गई थीं, जिसके बाद रेस्क्यू ऑपरेशन कर लोगों को बचाया गया। इस हादसे ने रोप-वे के सफर को लेकर कई सवाल खड़े कर दिए हैं। तो चलिए जानते हैं कि रोप-वे काम कैसे करता है और अब तक रोप-वे से जुड़े भारत में कितने बड़े हादसे हो चुके हैं। रोप-वे में एक केबल के सहारे लोगों या फिर सामान को एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाया जाता है। इसे केबल कार भी कहा जाता है और ये ज्यादातर पहाड़ी इलाकों के लिए होता है। रोप-वे सिस्टम में दो स्टेशनों के बीच मजबूत केबल्स का एक रास्ता बनाया जाता है। इन्हें सपोर्ट करने के लिए बीच में कुछ खंभे भी होते हैं। ये केबल्स दोनों स्टेशनों पर लगे रोलर्स से जुड़ी होती हैं। रोलर्स के साथ केबल्स और उनसे जुड़ी केबल कार या फिर ट्रॉलियां भी घूमती हैं और इस तरह रोप-वे सिस्टम काम करता है। हालांकि रोप-वे से जुड़े कई बड़े हादसे भी हो चुके हैं, जिनमें कई लोगों की जान गई है। 1992 में हिमाचल प्रदेश के परवाणु में टिम्बर ट्रेल से लेकर टिम्बर हाइट्स के बीच चलने वाली केबल कार के तीन में से दो केबल टूट गए। दो दिन तक चले रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद लोगों को बचाया गया और एक की मौत भी हो गई। 2003 में गुजरात के पंचमहल में हुए रोप-वे हादसे में सात लोगों की मौत और 20 लोग घायल हुए थे। सात घंटे चले रेस्क्यू ऑपरेशन में बाकी 60 लोगों को बचाया गया। 2003 में ही पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में सिंगामेरी और तुकवेर के बीच चलने वाली रोप-वे की दो ट्रॉलियां नीचे गिर गई थी, जिसमें चार लोगों की मौत हो गई थी और 11 लोग घायल हुए थे। वहीं साल 2017 में जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में रोप-वे का केबल टूटने के कारण सात लोगों की मौत हो गई थी। तो ये तो बात हुई रोप-वे से जुड़े बड़े हादसों की। अब बात देश के पांच सबसे मशहूर रोप-वे की। जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग गोंडोला में दुनिया का दूसरा सबसे ऊंचा रोप-वे है। ढाई किलोमीटर के इस रोप-वे से कश्मीर की सुंदर घाटियां दिखती हैं। उत्तराखंड में चार किलोमीटर लंबा औली केबल कार देश के सबसे लंबे रोप-वे में से एक है। जम्मू कश्मीर का Patnitop cable car ground clearance के हिसाब से देश का सबसे ऊंचा रोप-वे है। वहीं पश्चिम बंगाल का दार्जिलिंग रोप-वे 1968 में बना था और ये देश का पहला रोप-वे है। ये रोप-वे जितने एक्साइटिंग होते हैं ना, उतना ही इनमें डर भी लगता है। इसीलिए रोप-वे पर सफर करते समय ध्यान दें कि केबल के साथ ट्रॉलियों का भी मेंटेनेंस अच्छे से हुआ हो और किसी इमरजेंसी सिचुएशन में घबराए नहीं, मदद आने का इंतजार करें। ऐसी ही और भी वीडियोस के लिए जुड़े रहिए Dainik Bhaskar आपके साथ।
क्योंकि सच करीब से दिखता है।